Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे पर्वत और पहाड़ियाँ। भारत के जो भी प्रमुख पर्वत और पहाड़ियों से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और अब तक जो भी पूछे गए वो सब कुछ हम यहाँ पे इस वीडियो में देखने वाले हैं और उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए और अगर इससे पहले आपने बाकी के टॉपिक्स को नहीं देखा है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप बाकी के टॉपिक्स को भी देख लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये है कि जयंती पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो जनरली हम जानते हैं गारो, खासी, जयंतिया ये सभी के सभी तीनों जो पर्वत हैं मेघालय के अंतर्गत आता है। तो कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चंस अलग करके पूछ जाते हैं, जैसे यहाँ पे जयंती पहाड़ी है, गारो पहाड़ी पूछा जाएगा, खासी पहाड़ी पूछा जाएगा, तो ये तीनों के तीनों मेघालय में स्थित है। साथ साथ इसके बारे में अगर हम कुछ एक्सप्लेनेशन देखना चाहें तो देख सकते हैं कि गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ मेघालय में मेघालय के पठार पर स्थित है। मेघालय के पठार के अंतर्गत अगर हम कुछ पॉइंट्स जानना चाहें तो जैसे कि प्रायद्वीपीय पठार पूर्व में राजमहल पहाड़ियों से सीमा बनाते हुए मेघालय या शिलोंग पठार तक फैला हुआ है। गारो राजमहल गैप इस पठार को मुख्य खंड से अलग करता है। पठार का जो निर्माण हुआ है, यानी कि जो ये मेघालय पठार है, इसका निर्माण आर्कियन क्वार्ट्जाइट चट्टानों और सिस्ट द्वारा हुआ है। पठार का ढलान उत्तर में ब्रह्मपुत्र घाटी और दक्षिण में सुरमा और मेघना घाटियों तक है। तो यहाँ पे ये भी ध्यान रखिएगा कि सुरमा और मेघना घाटी कहाँ पर पड़ता है, ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए इसके बाद सेकंड क्वेश्चन कि मिकिर पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? मिकिर पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी, मेघालय में। मिकिर पहाड़ी मेघालय के अंतर्गत ऑप्शन बी होगा। साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के दक्षिण में स्थित पहाड़ियों का एक समूह बनाती हैं। ये कार्बी अंग आंगलोंग, कार्बी आंगलोंग पठार का हिस्सा। हो सकता है कि घुमा कर के पूछ ले कि मिकिर पहाड़ी किसका हिस्सा है, किस पठार का हिस्सा है, तो ये नाम याद रखेंगे, कार्बी आंगलोंग पठार का हिस्सा है। इसमें सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? तो डम्बू चको, डम्बू चको इसकी सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। कल की वीडियो एक हमारी मनीषा मैम ने डाला था जो कि पॉलिटी का सीरीज स्टार्ट उन्होंने किया। अगर आपको उनकी वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग आप उस वीडियो के नीचे कमेंट में लिख सकते हैं कि आगे के क्लासेस जारी करने के लिए, ताकि वो मोटिवेट होकर के आगे क्लास ले, क्योंकि उनका फर्स्ट क्लास था। तो आप लोग I hope कि आपने देखा होगा और आप उनके वीडियो को थोड़ा अच्छे से जज करके बता दीजिएगा कि कैसा है क्या है, ठीक है। तो आप लोग एक बार ज़रूर देख लें।
इसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है कि पटकाई बूम पर्वत श्रेणी के अंतर्गत कौन सा नहीं आता है। तो पटकाई बूम जो पर्वत श्रेणी है इसके अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन नहीं आता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option D Tripura. According to option Tripura correct होगा। यहाँ पे पढ़िए कि पटकाई बम पहाड़ियाँ भारत के पूर्वी भाग में स्थित है। असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड पटकाई सीमा के साथ है। पटकाई पर्वत श्रृंखला के माध्यम से देहिंग नदी असम के शिवसागर जिले में ब्रह्मपुत्र से मिलने के लिए नीचे बहती है। पटकाई के अंतर्गत तीन पर्वत श्रृंखलाएं आती है, ध्यान रखिए ये इंपॉर्टेंट रहेगा। पटकाई के अंतर्गत तीन पर्वत श्रृंखलाएं आती है, जिसमें पटकाई बम हो गया एक, गारो खासी जयंतिया पहाड़िया हो गया एक, और एक होता है आपका लुसाई पर्वत, ठीक है, लुसाई पहाड़ी। इस श्रेणी का उच्चतम बिंदु फैंगपुई तलांग है, फैंगपुई तलांग जिसे हम लोग ब्लू माउंटेन के नाम से जानते हैं, और ब्लू माउंटेन मिजोरम में पड़ता है। ये प्रश्न ऑलरेडी एग्जाम्स में पूछा गया है, तो इसको याद रखेगा, ब्लू माउंटेन मिजोरम में। नेक्स्ट वन की भारनेर की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? भारनेर की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो ये पड़ता है मध्य प्रदेश के अंतर्गत। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हम मध्य प्रदेश को टिक करेंगे, और ऐसा क्यों? तो यहाँ पे आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये पर्वतमाला उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है, यानी लगभग बीचों बीच में पड़ता है। यह गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड में फैला हुआ है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्से में फैले इस भूभाग को भारनेर की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शंस में आपका उत्तर प्रदेश बिल्कुल नहीं था, मध्य प्रदेश दिया गया था, इसलिए मध्य प्रदेश हम टिक करेंगे। विंध्याचल का पूर्वी हिस्सा जो सतपुड़ा पहाड़ी से आकर के मिलता है उस पर्वत को मैकाल की पहाड़ी कहते हैं। सतपुड़ा, सतपुड़ा से एक प्रश्न ये पूछा था कि सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है, ध्यान रखिएगा सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ होता है, ठीक है, धूपगढ़। अगला प्रश्न कि कैमूर की पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किस राज्य में नहीं फैली हुई है? कैमूर की पहाड़ी किस राज्य में नहीं फैली हुई है? तो कैमूर की पहाड़ियाँ आता है उत्तर प्रदेश, बिहार, यहाँ पे मध्य प्रदेश, और राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी, झारखंड के अंतर्गत कैमूर की पहाड़ी शामिल नहीं करते हैं, ऑप्शन डी नहीं फैला है। सेवराई की पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि एक बार यूपीएससी में भी ये क्वेश्चन पूछा गया। तो सेवराई की पहाड़ी ध्यान रखना है तमिलनाडु के अंतर्गत पड़ता है, ऑप्शन बी। और इसके बारे में मैंने कुछ पॉइंट्स लिखा है कि सेवराई जो पहाड़ियाँ है जिसका तमिल में जो नाम होता है वो सेवरायन पहाड़ियाँ है। भारत के तमिलनाडु राज्य में सेलम नगर के समीप, सेलम नगर के समीप ये एक पहाड़ समूह है। यह पूर्वी घाट का ही भाग माना जाता है। इसका सबसे ऊंचा जो शिखर है 1620 मीटर पर स्थित है। यारकॉड नगर इस पहाड़ी में बसा हुआ है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये आप याद रखिए सेवराई पहाड़ी कहाँ पर है। चलिए, कलसुबाई की पहाड़ी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है?
कलसुबाई की पहाड़ी जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में? तो महाराष्ट्र में। इसे हम लोग महाराष्ट्र के एवरेस्ट के नाम से भी जानते हैं और ये अहमदनगर जिले के अकीला तालुक में पड़ता है। ठीक है, महाराष्ट्र के एवरेस्ट के नाम से ये जाना जाता है। शिखर पर देवी किसुबाई का एक छोटा सा मंदिर भी स्थित है, जिसे हम लोग कलसुबाई पर्वत के नाम से जानते हैं। कार्डेमम हिल्स, जिसको हिंदी में इलायची की पहाड़ियाँ कहते हैं, किस राज्य में स्थित है? तो ये केरल में पड़ता है आपका। ठीक है, केरल में इलायची की पहाड़ियाँ केरल में या फिर कार्डमम हिल्स केरल में। अगला है कि मलाईगिरी शिखर किस राज्य में स्थित है? मलाईगिरी जो शिखर है वो किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन बी होगा उड़ीसा। अगर पूछ ले कि उड़ीसा में कहाँ पर, तो ये याद रखना है कि उड़ीसा के अंगुल जिले में स्थित है। उड़ीसा के अंगुल जिले में स्थित है। राजमहल की पहाड़ी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? राजमहल की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो Jharkhand is the correct answer, option C. और संथाल परगना में ये पड़ता है, इसको याद रखिएगा। गिरनार की पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? गिरनार की पहाड़ियाँ। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी किया करिए। चैनल पे पहली बार अगर आए हैं तो सब्सक्राइब करके ऑल पे जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उस पर आप ऑल पे सेट रखिए, तभी आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। गिरनार की पहाड़ी पड़ता है कहाँ पर? तो ये गुजरात के अंतर्गत, गुजरात ऑप्शन डी। अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला की ऊंची चोटी जो है अनाईमुडी किस राज्य में? ये प्रश्न भी ऑलरेडी एग्जाम्स में पूछा गया आपका कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? अनाईमुदी। अनाईमुदी अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला का एक भाग है, चोटी है। तो इसका सही आंसर हो जाता है कहाँ पर? तो ये केरल के अंतर्गत आता है। अनाईमुदी केरल के अंतर्गत आता है, इसको याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे एक अनाईमुदी भारत के पश्चिमी घाट की पर्वतमाला का एक पर्वत है। यह केरल के एर्नाकुलम जिला और इडुक्की जिले में स्थित है। डोडा बेटा किस राज्य में स्थित है? डोडा बेटा, डोडा बेटा का संबंध हो जाता है तमिलनाडु के साथ। ठीक है, डोडा बेटा तमिलनाडु के साथ, ऑप्शन ए। अगला है कि नंगा पर्वत, जिसको हम लोग कातिल पहाड़ के नाम से भी जानते हैं, कातिल पहाड़ नंगा पर्वत कहाँ स्थित है? तो ये उत्तराखंड राज्य में, ऑप्शन सी उत्तराखंड राज्य में स्थित है। गढ़वाल हिमालय में स्थित कामेट पर्वत किस राज्य में? तो कामेट का भी सही आंसर आपने टिक कर लिया होगा, उत्तराखंड। ठीक है, कामेट उत्तराखंड। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि साल्तोरो कांगरी, साल्तोरो कांगरी या फिर के टेन के नाम से प्रसिद्ध जो कि स्थित है, ये पड़ता है लद्दाख के अंतर्गत। ठीक है, लद्दाख। नेक्स्ट वन, जोंगसोंग शिखर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? जोंगसोंग शिखर किस राज्य में स्थित है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा जोगसोंग शिखर का संबंध हो जाएगा ऑप्शन डी के साथ सिक्किम में, जोगसोंग सिक्किम में। काब्रू हिमालय का एक पर्वत है जो किस राज्य में स्थित है? काब्रू हिमालय का ही एक पर्वत है, किस राज्य में स्थित है? तो काब्रू का संबंध हो जाएगा सिक्किम के साथ, काब्रू सिक्किम के साथ। मुकुट पर्वत निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? मुकुट पर्वत किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है, मुकुट पर्वत आपका उत्तराखंड राज्य में पड़ता है, उत्तराखंड राज्य में। अगला सवाल, त्रिशूल पर्वत, सतोपथ या फिर एक और नाम है त्रिशूली, त्रिशूली, ठीक है, किस राज्य में स्थित या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है बताइए? त्रिशूल पर्वत, संतोपथ पर्वत या फिर त्रिशूली पर्वत, ये सभी के सभी आपका आ जाता है उत्तराखंड में ही। ऑप्शन ए होगा उत्तराखंड। इसके बाद अगला प्रश्न है कि सतपुड़ा की ऊंची चोटी धूपगढ़ किस राज्य में स्थित है? इसके साथ ही साथ दो और पूछा जाता है कि जैसे कि यहाँ पे तो हो गया सतपुड़ा की ऊंची चोटी धूपगढ़, अरावली की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर होता है, ये याद रखेंगे। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ, ये भी याद रखिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा धूपगढ़ पड़ता है मध्य प्रदेश के अंतर्गत, ऑप्शन सी, ठीक है, मध्य प्रदेश के अंतर्गत। दूनागिरी किस राज्य में अवस्थित है? दूनागिरी किस राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड ही सही होगा, ऑप्शन सी उत्तराखंड। पटकाई पहाड़ियों में स्थित सारामती चोटी किस राज्य में स्थित है? सारामती चोटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सारामती नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, इसको याद रखिएगा, ऑप्शन डी होगा Nagaland, option D will be correct answer. अगला है कि खकाबो रज्जी पहाड़, खकाबो रज्जी, कहीं कहीं हक्का रब्बो रज्जी लिखता है, भारत के साथ किस देश की सीमा पर खड़ा है ये? और ये जानते हैं कि म्यांमार की सबसे ऊंची चोटी के रूप में भी जाना जाता है हक्का रब्बो रज्जी, जिसको हम लोग खकाबो रज्जी यहाँ पे लिखे हुए। तो एग्जाम्स में कुछ भी लिखा जा सकता है, बस आप प्रोनाउंसिएशन देख लीजिएगा, दोनों एक जैसा आ रहा है। लुसाई पहाड़ियाँ, जिसे हम लोग मिजो पहाड़ी के नाम से भी जानते हैं, यह किन पूर्वोत्तर राज्यों में स्थित है? लुसाई पहाड़ी, जिसे हम लोग मिजो पहाड़ी के नाम से भी जानते हैं, मिजोरम और मणिपुर, मिजोरम और Manipur, right answer option A होगा, मिजोरम और मणिपुर। अरावली श्रेणी के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं है? जो अरावली श्रेणी फैला हुआ है तो इसके अंतर्गत कौन नहीं आता है? गुजरात आता है, राजस्थान आता है, दिल्ली भी आता है, लेकिन मध्य प्रदेश इसके अंतर्गत नहीं आएगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। नागा पहाड़ी का संबंध किस राज्य से है? नागा पहाड़ी, नागा पहाड़ी यानी नागालैंड, ठीक है, नागालैंड, ऑप्शन बी। और नागालैंड में एक और पर्वत हमने कौन सा देखा था? सारामती पहाड़ी। देखिए सारामती पहाड़ी, और अब है सतमाला पहाड़ी। सतमाला पहाड़ी किस राज्य में स्थित है?
सतमाला पहाड़ी का संबंध हो जाता है महाराष्ट्र के साथ। और महाराष्ट्र में हमने क्या देखा था, महाराष्ट्र के एवरेस्ट के रूप में किसको जाना जाता है, तो वह है आपका कलसुबाई, ठीक है, कलसुबाई। आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि डफला और मिसमी पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं। देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो बहुत सारे और भी पहाड़ हैं जो कि हम इस वीडियो में चाहे तो इंक्लूड कर सकते थे, लेकिन हमने उसको सेलेक्ट किया जो कि आपको जानना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन्स के पर्पज़ से बनाया जाता है कि एग्ज़ाम्स के टाइम पे आप इस 40 टॉपिक्स को एक बार गो थ्रू करके जाएँ, फिर देखिए कितना फ़ायदा होगा। हम ये नहीं कहेंगे कि हमारी सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो को देख लेने से आपका ये टॉपिक ही कवर हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अभी मैंने आपको ये टॉपिक पढ़ाया पर्वत और पहाड़ियाँ, तो सबसे पहले मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने तरीके से जितने भी सोर्स हैं आप उन सभी सोर्स से इस टॉपिक को पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद इस वीडियो को देखिए, तब आपको पता चलेगा कि हाँ आपने जो भी सोर्सेज यूज़ करके, आ, उस टॉपिक को पढ़ा कितने इफ़िशियंट तरीके से आपने पढ़ा है। तो एक बार आप ज़रूर करके देखिए। डफला और मिसमी पहाड़ी का संबंध हो जाता है अरुणाचल प्रदेश के साथ, यानी सही आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है। अब आप कमेंट करके बताइए कि मिकिर पहाड़ी किस राज्य में स्थित है, मिकिर पहाड़ी किस राज्य में स्थित है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। चैनल पे पहली बार है और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.